नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरी दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्तोपून जानकारी को लेकर के जिहां आप सभी ने हमारे ही चैनल पे सुना होगा चने के फायदों से रिलेटेड जानकारियों को लेकिन आज हम विस्तरीत रूप से भींगे हुए चने को खाने के या फिर अंकुरित चने को खाने के या फिर भूने हुए चने को खाने के क्या लाव हैं इससे जुड़ी होई जानकारी को लेकर के आए हैं आप सभी के लिए हमने ये प्रियोग उन लोगों पर किया जो रेगुलर चने खाते थे मगर उनक सिर्फ उनके चने खाने के तरीके को बदल दिया तो वो लोग हैरान हो गए जब उनको इस प्रकार से चने खाने के गजब के नतीजे मिले आप भी जानिये हम बता रहे हैं आपको कि किस प्रकार से चने को खाएंगे तो आपको क्या लाब होगा आयरुवेद के अनुसार चना खाने से आपका शरीर सिर्फ स्वस्थ ही नहीं बलकि बलवान और शक्तिशाली भी बनेगा चना भी उन चीजों के नामों में शामिल है जिनके बारे में कहा जाता है कि एक चीज के अनिक फायदे यह जवानों और श्रम करने वालों के लिए ज्यादा फायदे मंद माना जाता है क्योंकि इसे पचाने के लिए पाचन शक्ति का अच्छा होना भी जरूरी होता है और दूसरा इन दो तरह के व्यक्तियों को बल की ज़्यादा जरूरत पड़ती है वैसे तो चना कैसे भी खाया जाए फायदे मंद सिद्ध होता है लेकिन हम जो तरीका बता रहे हैं विधी बता रहे हैं अगर इस प्रकार से आप चने को खाते हैं तो इसका शत प्रतिशत लाभाप उठा पायेंगे सबसे पहले तो जानते हैं भींगे हुए चने को खाने के फायदे 25 ग्राम देशी काले चने को लेकर के अच्छी तरह से साफ कर लीजिए मोटे पुष्ट चनों को चून कर साफ करके कीडा या डंक लगे एवं तूटे चने निकाल कर फेंक दीजिए शाम के समय 125 ग्राम जल में इन्हें भींगो दीजिए सुबह सुबह शोचादी से निवरित होकर एवं व्यायाम के बाद चनों को अच्छे प्रकार से चबा करके खाये और उपर से चनों का पानी वैसे ही अथवा उसमें एक दो चम्मच शहद मिला कर पी जाये देखने में साधारण योग है किन्तु शरीर को बल और शक्ति प्रदान करने में बहुत ही प्रभावशाली होता है ये चने की मातरा धीरे धीरे 25 ग्राम से आप 50 ग्राम तक कर सकते हैं भेंगे हुए चने खाने के बाद यदि दूध पिया जाये तो विर्य पुष्ट होता है व्यायाम के बाद रात को भेंगे हुए चने चने का पानी सही नेमित रूप से सिवन करने से आपका स्वस्थ सरीर बना रहेगा कहावत भी है खाए चना रहे बना जिहाँ सावधानी जिनकी पाचन शक्ति अती दुर्बल हो या चना खाने से पेट में आपरा आता है उन्हें चने का सिवन नहीं करना चाहिए ये सावधानी रखनी चाहिए इसके बाद जानते हैं अंकुरित चने को खाने के फायदे और विधि अंकुरित चना खाना सबसे ज़्यादा फायदे मंद है अंकुरित चना धातु पोष्टिक मांस पेशियों को सुद्रेड एवं शरीर को बजर के सद्रिश बनाने वाला तथा प्रायव समस्त चर्म रोगों का नाशक होता है विटामिन सी की प्रचूरता के कारण यह नाश्ता वजन बढ़ाता है खुन में विरिधि करता है इसके अलावा अंकुरित चने का सेवन फेफडे मजबूत करता है रक्त में कोलेस्ट्रोल कम करता है और दिल की बिमारियां दूर करने में सहायक होता है अंकुरित चने को खाने के फायदे तो हमने आपको बता दिये लेकिन आये इसको कैसे हम अंकुरित करेंगे इस विधि को भी जान लेते हैं अंकुरित करने के लिए चनुं को अच्छी तरह से साफ करके इतने पानी में भिंगो ये कि उतना पानी इसमें अऊशोशित हो जाये सुबख काल पानी में भींगो दें और रात्री में पानी से निकाल कर किसी साफ मोटे गीले कपड़े या उसकी थैली में बांध कर लटका दें गर्मी में 12 घंटे और शित काल में 18-24 घंटे तक भिंगोने के बाद गीले कपड़े में बांधने से दूसरी तिसरे दिन उसमें अंकुरन निकल जाता है। गर्मी में थैली पर आवशकता नुसार पानी छिड़कते रहना चाहिए। इस प्रकार चने अंकुरित हो जाएंगे और अंकुरित चने का नाश्ता एक उत्तम टौनिक होता है। अंकुरित चने में कुछ लोग स्वाद के लिए पीसी हुई काली मिर्च, सेंधानमक, अदरक की कुछेक कतरन एवां निम्बू की कुछेक मुंदे भी मिला सकते हैं। परन्तु आप यद इन्हें बिना किसी मिलावट के खा सकते हैं तो सबसे ज़्यादा फैदे मंद होता है ये। इसके हलावा पचीस ग्राम काले चने रात में भींगो कर सुबह खाली पेट सेवन करने से डाइबीटेज दोर हो जाती है। गर्म चने रुमाल या किसी साफ कपड़े से बांध कर सूंहने से जो काम ठीक हो जाता है। मुठापा को कम करने के लिए हर रोज नाष्टे में चना लेना चाहिए। अंकुरित चना तीन साल तक खाते रहने से कुष्ट रोग में लाब होता है। गर्भवती को उल्टी होतो भूने हुए चने का सत्तु पिलाना चाहिए। चना पाचन शक्ति को संतुलित और दिमा चने के आटे की नमक रहित रोटी 40-60 दिनों तक खाने से तवचा संबंधित बिमारियां जैसे दाद, खाज, खुजली, इत्यादी नहीं होती हैं। भूने हुए चने रात में सोते समय चबा कर कर्म दूद से पीजिये। इससे सांस नली के अनेक रोग एवं कफ दूर हो पीने से ना पून सकता समाब्त हो जाती है। चने के पोधे के सूखे पत्तों का धुम्रपान करने से हिच की तथा अमाशय की बिमारियों में लाभ होता है। पीलिया में चने की दाल खाने से राहत मिलती है। चीनी के बरतन में रात को चने भींगों कर रख दें, सुबह उठकर खूब चबा चबा कर खाएं, इसके लगातार सिवन करने से विर्य में बढ़ोतरी होती है, एवं पुरूशों की कमजोरी से जुड़ी हुई समस्याएं खत्म हो जाती हैं, भींगे हुए चने खाकर पुष्ट हो जाती है, बार बार पे शाब जाने की बिमारी से बचने के लिए भूने हुए चनों का सेवन करना चाहिए, गूर एवं चना खाने से भी मुत्र से संबंधित समस्याएं खत्म हो जाती हैं, रोजाना भूने हुए चनों के से बवासीर रोग भी ठीक हो जाता ह तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए चने के अलग-अलग रूपों में अलग-अलग प्रियोग के अलग-अलग फायदों को हमने आप सभी को बताया हमने पहले ही जैसा कि बताया कि पहले भी हमने एपिसोड में बताया हुआ है आपको लेकिन उसमें especially था कि भींगे हुए चने को खाने के फायदे या फिर ऐसे मतलब अलग-अलग था हमने इसमें तीनों चीजों को combinedly बताया connect करके बताया कि आपको हर एक लाव मिलता है इससे लेकिन आपको क्या चहिए अभी शरीर में या फिर क्या प्रोब्लेम है उसके according आप चने का 7 कर सकते हैं और इसका लाव उठा सकते हैं इसलिए हमने एक ही एपिसोड में चने के भून कि आप फायदा ले पाएं इसके साथ साथ आपको एक बात का ख्याल ऑल्वेज रखना चीए क्योंकि हमारा स्वास्थ जो है वो सबसे बेश किमती धन है हमारे लिए अगर हम स्वस्थ हैं तो दुनिया के हर एक चीज हमारे लिए खुब सूरत है अगर हमारी बोडी में बेकार हो जाती हैं इसलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखना जरूरी है इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन जरूर करें और इसके अलावा अपने डाइट को अल्वेज बैलेंस डे रखें अगर आप अपने खान पान में नियमित रूप से बदल आया है तो सुभाविक सी बात है कि जो आपको चाहिए होगा विटामिन सी चाहिए होगा वो निम्बू से मिलेगा आपके ओल मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार तो उसकी कमी तो हो ही रहे शरीर में इसलिए अपनी डाइट को बैलेंस रखना जरूरी है सुब अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगे तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आप हमें सुझाओ भी दे सकते हैं या फिर आपकी कोई राय है वो रख सकते हैं और अगर आपके कोई दोस्त हों मित्र हों जिनको लगे आपको की इसकी जानकारी होनी चाहिए उनको शेयर भी कर सकते हैं लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं नए वीडियो देखने के लिए या फिर नई जानकारियों को प्राप्त करने के लिए तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ करके तब तक के लिए धन्यवाद नमसकार दोस्तों